विधिक लेख, विधि निर्णय। महाराष्ट्र राज्य बनाम निसार रमजान सईद। संदर्भ, दांडिक अपील संख्या आठ सौ पैंसठ, आठ सौ छियासठ ऑब्लिक दो हजार तेरह। निर्णय की तिथि सात चार दो हजार सत्रह। न्यायाधीश एक, न्यायमूर्ति पिनाकी चंद्र घोष दो, न्यायमूर्ति आर एफ नरीमन। अंतर्गत धारा बत्तीस एक, भारतीय साक्ष्य अधिनियम। वाद के तथ्य, निसार पर अपनी पत्नी एवं पुत्र को जलाकर मारने का आरोप था। इसका आधार मृत्युकालिक कथन था। मृतका ने ये कथन अलग अलग समय पर तीन व्यक्तियों को दिया कि उसने उसके ऊपर मिट्टी का तेल डालकर आग लगा दी, फिर तीन वर्षीय पुत्र को भी आग में फेंका। निर्णय, विचारण न्यायालय ने उसे दोष सिद्ध किया कि एवं मृत्युदंड दिया, पर उच्च न्यायालय ने माना कि इसमें कोई अन्य स्वतंत्र साक्षी नहीं है, अतः दोषमुक्त किया। पर उच्चतम न्यायालय ने कहा कि इस मामले में स्पष्टतः मृत्यु कारित की गई है और यद्यपि कोई अन्य साक्षी नहीं है, पर मृत्युकालिक कथन एक ही है, अतः इसके आधार पर दोष सिद्धि की जाती है, अतः दोष सिद्धि करना उचित है। अजय कुमार घोषाल बनाम बिहार राज्य एवं अन्य। संदर्भ अपील संख्या 119 से 122 ऑब्लिक 2017। निर्णय तिथि इकतीस एक दो हजार सत्रह। न्यायाधीश एक, न्यायमूर्ति दीपक मिश्र, दो न्यायमूर्ति आर भानुमति। अंतर्गत धारा तीन सौ छियासी का दंड प्रक्रिया संहिता तीन सौ छियासी का दोष सिद्धि से अपील में एक न्यायालय निष्कर्ष और दंडादेश को उलट सकता है और अभियुक्त को दोषमुक्त या उन्मोचित कर सकता है या ऐसे अपील न्यायालय के अधीनस्थ सक्षम अधिकारिता वाले न्यायालय द्वारा उसके पुनः विचारित किए जाने का या विचारणार्थ सुपुर्द किए जाने का आदेश दे सकता है अथवा दो दंड आदेश को कायम रखते हुए निष्कर्ष में परिवर्तन कर सकता है अथवा तीन निष्कर्ष में परिवर्तन करके या किए बिना दंड के स्वरूप या परिमाण में अथवा स्वरूप और परिमाण में परिवर्तन कर सकता है, किंतु इस प्रकार नहीं कि उससे दंड में वृद्धि हो जाए। ग दंडादेश की वृद्धि के लिए अपील में वाद के तथ्य। इसमें दहेज मृत्यु से संबंधित मामले में अधीनस्थ न्यायालय ने अभियुक्त को दोष सिद्ध किया, पर उच्च न्यायालय ने विचरण में कुछ त्रुटियां मानते हुए पुनः विचारण का आदेश दिया। इसकी अपील उच्चतम न्यायालय में की गई। निर्णय। उच्चतम न्यायालय ने अवधारित किया कि विचारण न्यायालय ने कुछ त्रुटियां कुछ की हैं, पर उच्चतम न्यायालय ने कहा मात्र कुछ त्रुटियों के आधार पर पुनः विलोकन नहीं होता, अतः पुनः प्रतिप्रेषण का आदेश निरस्त किया गया। सिद्धांत विचारण में कुछ त्रुटियां उच्च न्यायालय व वाद के प्रतिप्रेषण का अधिकार नहीं देती है। अमृत भाई शंभू भाई पटेल बनाम शंभू भाई क्रांति भाई पटेल। संदर्भ अपील संख्या एक हजार एक सौ इकहत्तर ऑब्लिक एक हजार सोलह। निर्णय तिथि दो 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 हजार सत्रह। न्यायाधीश एक, न्यायमूर्ति दीपक मिश्र दो, न्यायमूर्ति अमिताभ राय। अंतर्गत धारा एक सौ तिहत्तर आठ दंड प्रक्रिया संहिता।
एक सौ तिहत्तर आठ इस धारा की कोई बात किसी अपराध की धारा एक सौ तिहत्तर दो के अधीन मजिस्ट्रेट को रिपोर्ट भेज दी जाने के पश्चात आगे और अन्वेषण को प्रवारित करने वाली नहीं समझी जाएगी। तथा जहां ऐसे अन्वेषण पर पुलिस थाने के भार साधक अधिकारी को कोई अतिरिक्त मौखिक या दस्तावेजी साक्ष्य मिले, वो वहां ऐसे साक्ष्य के संबंध में अतिरिक्त रिपोर्ट या रिपोर्टें मजिस्ट्रेट को विहित प्रारूप में भेजेगा और धारा एक सौ तिहत्तर दो से छह तक के उपबंध ऐसी रिपोर्ट या रिपोर्टों के बारे में जहां तक हो सके ऐसे लागू होंगे जैसे वे धारा एक सौ तिहत्तर दो के अधीन भेजी गई रिपोर्ट के संबंध में लागू होते हैं। वाद के तथ्य। इसमें अभियुक्त के विरुद्ध धारा 406, 420, 426, 467, 468, 471, 477 बी, 120 बी के अंतर्गत प्रथम सूचना रिपोर्ट दर्ज कराई गई। इस पर पुलिस ने पुलिस रिपोर्ट दी। इस पुलिस रिपोर्ट एक सौ तिहत्तर दो को अस्वीकार करते हुए मजिस्ट्रेट ने इस पर आगे अन्वेषण का आदेश दिया। ये धारा एक सौ तिहत्तर आठ में था। निर्णय। उच्चतम न्यायालय ने कहा कि आरोप पत्र प्रस्तुत किए जाने के पश्चात अन्वेषण अनुमति योग्य है, अधिकार रूप में नहीं होगा, अर्थात यदि मजिस्ट्रेट अनुमति दे तो आगे अन्वेषण हो सकता है। सिद्धांत। धारा एक सौ तिहत्तर आठ दंड प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत आगे और अन्वेषण हो सकता है, पर यह परिवादी या अभियुक्त के अनुसार न होकर मजिस्ट्रेट के आदेश के अनुसार ही हो सकेगा। महेंद्र सिंह धोनी बनाम येरांगतुला श्याम सुंदर एवं अन्य। संदर्भ टीए याचिका संख्या तेईस ऑब्लिक दो हजार सोलह, निर्णय तिथि बीस चार दो हजार सत्रह। न्यायाधीश एक न्यायमूर्ति दीपक मिश्र, दो न्यायमूर्ति ए एम खानविलकर और तीन न्यायमूर्ति मोहन शांत नगोदर। अंतर्गत धारा 200 दंड प्रक्रिया संहिता, धारा 200 परिवादी की परीक्षा, परिवाद पर किसी अपराध का संज्ञान करने वाला मजिस्ट्रेट परिवादी की और यदि कोई साक्षी उपस्थित है तो उनकी शपथ पर परीक्षा करेगा और ऐसी परीक्षा का सारांश लेखबद्ध किया जाएगा और परिवादी और साक्षियों द्वारा तथा मजिस्ट्रेट द्वारा भी हस्ताक्षरित किया जाएगा। परंतु जब परिवाद लिखकर किया जाता है तब मजिस्ट्रेट के लिए परिवादी या साक्षियों की परीक्षा करना आवश्यक न होगा। क यदि परिवाद अपने पदीय कर्तव्यों के निर्वहन में कार्य करने वाले या कार्य करने का तात्पर्य रखने वाले लोक सेवक द्वारा या न्यायालय द्वारा किया गया है अथवा ख यदि मजिस्ट्रेट जांच या विचारण के लिए मामले को धारा एक के अधीन किसी अन्य मजिस्ट्रेट के हवाले कर देता है, परंतु ये और कि यदि मजिस्ट्रेट परिवादी या साक्षियों की परीक्षा करने के पश्चात मामले को धारा एक के अधीन किसी अन्य मजिस्ट्रेट के हवाले करता है तो बाद वाले मजिस्ट्रेट के लिए फिर से परीक्षा करना आवश्यक न होगा। इसमें कार्यवाही की अपेक्षित शर्त अंकित है। वाद के तथ्य। इस वाद में प्रतिवादी ने एक पत्रिका क्रय की जिसमें धोनी का चित्र गॉड ऑफ बिग डील शीर्षक के अंतर्गत छपा था। इस पर विवाद ने प्रथम सूचना दर्ज कराना चाहा एवं न होने पर एक परिवाद अंतर्गत धारा दो सौ पचानवे का ऑब्लिक चौंतीस भारतीय दंड संहिता में किया।
याची धानी ने इसे अंतरित करने एवं निरस्त करने के लिए याचिका दी। निर्णय। इसमें तथ्यों से धारा दो सौ पचानवे का के अंतर्गत अपराध गठित नहीं होता, अतः उच्च न्यायालय ने परिवाद निरस्त किया। उच्चतम न्यायालय ने भी अवधारित किया कि इससे धारा दो सौ पचानवे का के अंतर्गत अपराध गठित नहीं होता है, अतः परिवाद निरस्त किया जाता है। धारा दो सौ पचानवे का विमर्शित और विद्वेषपूर्ण कार्य जो किसी वर्ग के धर्म या धार्मिक विश्वासों का अपमान करके उसकी धार्मिक भावनाओं को आहत करने के आशय से किए गए हों, जो कोई भारत के नागरिकों के किसी वर्ग की धार्मिक भावनाओं को आहत करने के विमर्शित और विद्वेषपूर्ण आशय से उस वर्ग के धर्म या धार्मिक विश्वासों का अपमान उच्चरित या लिखित शब्दों द्वारा या संकेतों के दृश्य रूपणों द्वारा या अन्यथा करेगा या करने का प्रयत्न करेगा, वो दोनों में से किसी भांति के कारावास से जिसकी अवधि तीन वर्ष तक की हो सकेगी या जुर्माने से या दोनों से दंडित किया जाएगा। सिद्धांत, जब अपराध को करने वाले कोई तत्व नहीं है, इस पर परिवाद नहीं हो सकता है। पृष्ठ इक्यानवे।